सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सब? आप सभी का welcome है Poonam Kaur Recipess में। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत अच्छी सी डिश लाई हूँ, तो फिर देर न करते हुए चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, आज की जो हमारी रेसिपी है वो बनने के बाद कितनी परफेक्ट, कितनी क्रिस्पी और कितनी चीज़ी हेल्दी सी लगेगी। पहले मैं आपको कट करके दिखा देती हूँ। तो आज हम रोटी से फ्रैंकी बनाएँगे जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनेगी और आप देख पा रहे हैं किस तरह से हमने बड़ी आसानी से इसे बना लिया है और बनने के बाद ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगने वाली है। तो फिर देर न करते हुए चलिए हम झटपट से इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे आलू की फिलिंग। तो आलू की फिलिंग बनाने के लिए मैंने कढ़ाई में दो बड़े चम्मच के करीब रिफाइंड ऑयल ले लिया है। हम वेट करेंगे कि हमारा जो रिफाइंड ऑयल है अच्छी तरह से गर्म हो जाए। जब आप देखें कि हमारा तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया है तब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा। तेल में डाल देते हैं और इसे पकने देते हैं। जब एक बार आप देखें कि आपका जीरा अच्छी तरह से पक चुका है तो ये देखिए यहाँ पे मैंने चार उबले हुए आलू ले लिए हैं। इन्हें मैंने छील कर मैश कर लिया है। आलू को मैंने दो विसल लगाई थी। उसके बाद जब आलू अच्छी तरह से ठंडे हो जाएंगे उनका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। इस रेसिपी के लिए मैंने इंदौर वाले आलू का इस्तेमाल किया है, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब हमने इसे भी कढ़ाई में डाल दिया और दो से तीन मिनट तक पहले आलूओं को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए भुनेंगे। अब दो से तीन मिनट हो चुके हैं, आप देख पा रहे हैं आलू जो हैं हमारे काफ़ी अच्छी तरह भुने जा चुके हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक, दो से तीन पिंच हल्दी, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, अगर है तो डालिए, इससे टेस्ट अच्छा आता है। और साथ ही हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हमने सारी चीज़ें आलूओं में डाल दी है। इसे अब हम अच्छी तरह से मिलाएंगे। देखिए आलू डालने के बाद दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह भून लीजिएगा, उसके बाद ये सभी चीज़ें डालिएगा। ये सब डालने के बाद आपको ज़्यादा देर पकाने की ज़रूरत नहीं है, तब तक पकाइए जब तक ये अच्छी तरह से सारी चीज़ें मिक्स ना हो जाएं। जब आप देखें कि हमारे आलू के साथ सभी चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं, ये देखिए बिल्कुल परफेक्टली सभी मिक्स हो चुका है। तो बस फिर हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और हमारी आलू की जो स्टफिंग है वो बनकर तैयार हो चुकी है। तो इसे अब हम एक प्लेट में बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए बिल्कुल परफेक्टली ये बनी जा चुकी है। अब हम इसे प्लेट में बाहर निकाल लेते हैं। पाँच मिनट के अंदर ये बनकर तैयार हो जाएगी। अब इसी कढ़ाई में फ्रेंड्स आलू की स्टफिंग तो बनी जा चुकी है। इसे बाहर निकालने के बाद हम कुछ और काम कर लेते हैं।
फ्रैंकी बना रहे हैं हम वेज फ्रैंकी। तो वेज फ्रैंकी के लिए क्या होता है, जो सब्जियाँ इस्तेमाल की जाती हैं ना, वो कच्ची इस्तेमाल की जाती हैं, बट आज हम इसको थोड़ा सा फ्लेवर देंगे। उसी कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा डाल दिया है बटर और यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ के प्याज को इस तरह से पतले लंबे टुकड़ों में काटा है। एक शिमला मिर्च को भी इस तरह से देखिए कट कर लिया है पतले लंबे टुकड़ों में और पत्ता गोभी को भी इस तरह से थोड़ा सा पतले लंबे टुकड़ों में हम कट कर लेंगे। वैसे इन सभी चीज़ों को कच्चा इस्तेमाल किया जाता है, बट आज हम इन्हें कच्चा इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसे थोड़ा और टेस्टी बनाने के लिए हम बटर के साथ इसे हाई फ्लेम पर, गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई रखिएगा और दो से तीन मिनट तक चलाते हुए भुनेंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, हमें बस इतना चाहिए कि इसके अंदर एक क्रिस्पी सा फ्लेवर आ जाए और हल्की हल्की ये पक भी जाए। तो आप देख पा रहे हैं दो से तीन मिनट मैंने इसे हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए पकाया है और इनका कलर जो है हल्का हल्का सा बदल गया है। तो अब बस इसे भी हम एक बर्तन में बाहर निकाल लेते हैं। दोनों चीज़ें हो चुकी है फ्रेंड्स। अब फ्रैंकी बनाई जाती है मोस्टली मैदा के साथ, तो आज हम इसमें करेंगे चेंज। हमारे पास जो रोटी का आटा होता है, मैं मोस्टली हम जो रोटी बनाते हैं डायरेक्टली रोटी मैं आपको दिखा रही हूँ यहाँ पे। नॉर्मली जिस भी तरह का आप आटा घर में लगाते हैं उससे पहले हम सबसे पहले रोटी बनाकर तैयार कर लेंगे। आज हम मैदे के आटे का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करेंगे, हम गेहूँ के आटे की रोटी बनाकर तैयार करेंगे, क्योंकि सुबह सुबह हेल्दी नाश्ता बनाने के लिए गेहूँ का आटा सबसे बेस्ट रहता है। तो अब हम सबसे पहले इसकी पतली सी रोटी, जितनी पतली आप बनाएंगे उतना अच्छा रिजल्ट आएगा। पतली सी एक रोटी बनाकर तैयार कर लीजिए। अब यहाँ पे मैंने आटे को लगाकर नहीं दिखाया है क्योंकि बहुत सिंपल सा प्रोसेस है, सभी आटे को लगाकर तैयार कर सकते हैं। इवन अगर आपके पास रात का बचा हुआ आटा है तो उससे भी आप रोटी बना लीजिए, ऐसा कोई इशू नहीं है। बस आपको रोटी बनाकर तैयार करनी है और जब आप रोटी बनाएं तो उसके ऊपर रिफाइंड ऑयल नहीं लगाएंगे हम। तो बस अब सबसे पहले चारों साइड से रोटी को सेक लेती हूँ। ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से आप रोटी को सेक लीजिएगा। गेहूं के आटे का नाश्ता मोस्टली हेल्दी ही होता है और रोटी का नाश्ता होता है तो घर में बड़े बूढ़े सभी को पसंद आ जाता है। तो आप इसी तरह से इसे बनाइएगा। अगर आपके पास रोटियां बच भी गई है, इनकेस मैं आपको बता दूं, अगर रात की बची हुई रोटियां भी आपके पास हैं तो उसका इस्तेमाल भी आप इसमें कर सकते हैं। अगर आपके पास फ्रेश रोटी नहीं बना रहे हैं आप और रात की बची हुई रोटी है तो उसका भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। ये रेसिपी सभी के लिए सूटेबल है बिल्कुल। तो अब इसी तरह से हम सभी रोटियों को बना लेंगे। जब रोटी अच्छी तरह से सिक जाएंगी तो रोटियों को भी एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो बस इसे हम एक प्लेट में बाहर निकाल लेते हैं। मैंने यहाँ पर पाँच से छः रोटियाँ जितने भी आपको बनाने हो फ्रैंकी रोल वो सब बना लीजिए। अब बस हम क्या करेंगे यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हमने कुछ चीज़ें रेडी की हैं, जैसे कि आलू की स्टफिंग बिल्कुल रेडी है, वेजिटेबल्स हमने फ्राई की थी, वो भी रेडी हैं। और रोटियाँ भी हमारी रेडी हैं, जितनी भी आपको चाहिए वो सभी रोटियाँ आप बना लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक रोटी ले लेते हैं। और रोटी के ऊपर यहाँ पे मैं आज डाल रही हूँ सेजवान चटनी। अगर आप चाहें तो टमाटो केचप का, मियोनिस का या हरी चटनी का, जैसे भी आप पसंद करते हैं फ्लेवर, वो इसके ऊपर स्प्रेड कर सकते हैं। तो थोड़ा सा हम इसके ऊपर सेजवान चटनी स्प्रेड कर लेते हैं पहले। उसके बाद इसके सेंटर में हम रखेंगे सब्जियाँ जो हमने फ्राई की थी। तो इसके बिल्कुल सेंटर में, बिल्कुल बीचों बीच हमें यहाँ पर रखनी है वेजिटेबल्स। तो अब हमने वेजिटेबल्स भी रख दी। उसके बाद अब हम इसमें डालेंगे आलू। तो आलू को हम ऐसे ही रफली नहीं रखेंगे। आलू को रखने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले आलू को एक पेड़ा बना लेंगे, जैसे हम रोटी का पेड़ा बनाते हैं ना, उसकी लोई के जैसा बना लेंगे इस तरह से। उसको बाइंड करके फिर इस तरह से रोल करेंगे। थोड़ा सा पतले लंबे फॉर्म में इसे बना लेंगे। ये देखिए, इसके बाद हम इसे थोड़ा सा रोल कर लेते हैं हाथों से। उसके बाद इसको बिल्कुल सेंटर में हम रख देंगे। इस तरह से क्या होगा, आलू की स्टफिंग पूरी रोटी में बराबर से फैलेगी। अब फ्रैंकी है तो थोड़ी सी चीज़ी और मज़ेदार तो होनी चाहिए, काफ़ी सारी चीज़ों का फ्लेवर आता है फ्रैंकी में। तो यहाँ पे मैंने प्रोसेस चीज़ ले ली है ब्रिटानिया की, आप जो भी चीज़ पसंद करते हो वो ले सकते हैं। और कद्दूकस करके मैं इस चीज़ को इसके ऊपर डाल रही हूँ। ये देखिए, कद्दूकस करने से इवनली सभी तरह स्प्रेड हो जाएगा। तो अब हमने यहाँ पे चीज़ डाल दी और चीज़ को थोड़ा सा फैला लेते हैं चारों ओर। अब बस हमें कुछ नहीं करना, बड़े ही आराम से हम इस रोटी को कर देंगे रोल। ये देखिए, इस तरह से रोल कर लेंगे और सभी रोटियों को इसी तरह से फिलिंग कर कर तैयार कर लेते हैं हम। अब हमें लास्ट में क्या करना है, तवे को थोड़ा सा अच्छी तरह से हम गर्म करेंगे और उसके ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा बटर, क्योंकि हमने इसमें चीज़ का इस्तेमाल किया है और रोटी सेकते वक्त हमने उसमें रिफाइंड ऑयल का बिल्कुल यूज़ नहीं किया था। थोड़ा सा रोटी में क्रिस्पीनेस होना चाहिए ताकि खाते वक्त मज़ा आए। तो जो हमने रोल बनाए थे, अब हम तवे के ऊपर वो रोल रख देंगे। गैस का फ्लेम लो रखिए, जितने भी रोल आप तवे पर रख पाएँ, जितनी भी स्पेस हो सभी को रख दीजिए और दोनों साइड से अलटते पलटते हुए हम इसे सेकेंगे। इससे क्या होगा, जो चीज़ हमने डाली है फ्रैंकी के अंदर वो भी मेल्ट हो जाएगी अच्छी तरह से, और दूसरा जो रोटी की दोनों साइड्स हैं बाहर वाली, उनके ऊपर भी एक अच्छी सी कोटिंग आ जाएगी, साथ ही रोटी चिपक भी जाएगी। तो ये देखिए, अब हम इसे टर्न कर लेते हैं। बहुत अच्छी तरह से रोटी चिपक भी जाएगी। ये देखिए चिपक चुकी है और साथ ही ऊपर से क्रिस्पी सी लेयर भी आ चुकी है। तो अब सभी को हम इसी तरह से टर्न करेंगे और बस फिर ये गर्मा गर्म सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी हैं। तो आप इन्हें एक बार अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे भी ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी।
तो देखा फ्रेंड्स, इस तरह से हम बहुत ही झटपट से और बहुत टेस्टी सी डिश बनाकर तैयार करेंगे। आप इसे एक बार अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। तो अब मैं आपके साथ मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। पर उससे पहले अगर अब तक आपने नीचे जो रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है उसे क्लिक नहीं किया तो इसे क्लिक कर कर बेल आइकन दबा दे ताकि आपके पास मेरे हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिल सके। तो नेक्स्ट टाइम मिलते हैं। बाय।